Gonda जिले के दौरे पर आए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जनपद वासियों को मेडिकल कॉलेज समेत 1132 करोड़ रुपए की परियोजनाओं की सौगात दी है। वहीं इस दौरान उन्होंने विभिन्न योजनाओं के लाभार्थियों को हित लाभ का वितरण किया है। बता दें कि सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि वर्ष 2022-23 में अगले सत्र में इस मेडिकल कॉलेज में प्रवेश भी शुरू हो जाएगा। वहीं विपक्ष पर हमला बोलते हुए कहा कि जहां साढ़े चार साल पहले तक कोई योजनाएं नहीं आती थी, जो आती थी वो बंडर बाट हो जाती थी, वहीं प्रदेश में जनप्रतिनिधियों के माध्यम से काम किया जा रहा है। तो आपको बता दें कि आज गोंडा के दौरे पहुंचे, मेडिकल कॉलेज का शिलान्यास किया और कहा कि अगले सत्र तक वहां पर प्रवेश जो है वो शुरू हो जाएगा। और साथ ही साथ चुनावी माहौल भी है और उसको लेकर के विपक्ष पर भी हमलावर होते हुए दिखे। उन्होंने कहा साढ़े चार साल पहले की अगर बात करें तो जितनी भी सरकारें रही हैं किसी ने विकास काम नहीं किया और अगर आया भी कोई योजना तो उसमें भी बंदरबाट हो गया। लेकिन पिछले साढ़े चार साल में हमने लगातार प्रयास किया है और एक के बाद एक योजनाएं का लाभ तमाम जनपद को, जनपदवासियों को दिए हैं। तो जैसे जैसे माहौल चुनावी का नज़दीक आ रहा है वैसे वैसे एक के बाद एक शिलान्यास लोकार्पण के कार्यक्रम जो हैं वो भी सामने आ रहे हैं। और इसी कड़ी में आज गोंडा पहुंचे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जहां पर तकरीबन 1132 करोड़ की योजनाओं का भी लाभ मिला है। आपको बता दें कि गोंडा में आज मेडिकल कॉलेज की शिलान्यास भी रखा किया और अगले सत्र तक यहां शुभारंभ जो है वो हो जाएगा।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें Insta, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate JMDNewsFLASH.